गुरू बार यानी 27 जुलाई को सोसल मीडिया पोस्ट से संबंधी दो महीने पुराने बिवात पर देहरादून के पटेल नगर में मुसलिम यवकों के एक समुने एक हिंदू लरके की बेहरायमी से पिटाई की गुरू बार 23 से 25 जुवकों के मुसलिम भीर ने अमन भंडारी पर तलवारों और लाठियों से हमला कर दिया विकौम छात्रकिता पिटाई की गई जब वह अपनी मोटर साइकिल पर अपने कॉलेच से लौट रहा था पिरित को कई चोटे आई और फिलाल वह पटेल नगर के स्री महंद इंद्रेस हस्पताल में भरती है पुलिस के मौके पर पोचने से पहले ही मुसलिम हमलाबर भाग निकले अमन भंडारी पर हुए पुरूर हमले के बाद कई हिंदू संगठनों ने बिरोध प्रदर्शन किया और घटना स्तल पर खरे एक आरोपी के स्कूटर में तूर्फोर की कई हिंदू कारे करताओं ने उस हस्पताल में भी विरोत प्रदर्शन किया जहां पीरित अमन का इलाज चल रहा है बताया जारहा है कि पीरित के सर पर 27 टाके आये पुलिस ने स्थितिक और यंतरन करने के लिए पियस बलत्यानात कर दिया था बिसेश रूप से है मामला अमन द्वारा कथित तोर पर मुस्लिम समुदाई के खिलाब निर्देशीत एक सोसल मीडिया पोस्ट से जुड़ा है मामला जल्दी SSP कार्याले तक पहुँच गया जहां SSP ने अमन के साथ सोसल मीडिया पोस्ट को हटा कर विवात को सुझाया लेकिन मुस्लिम युवक बदला लेने के जित परारे रहे और गुरुबार को हिंदू युवक के साथ बेहरमी से मार पीट की